हाई गाईज मेहितेश मेरी यूटूब चानल नेटलिक्स एचडी में आपका फिर से स्वागत है गाईज आज हम बात करने वाले हैं आने वाली सारू एने की SRK की न्यू मुवी जिसका नाम है पठान पठान की बारे में आज पूरी जानकरे मिलेगी पठान मुवी की रिलिस देट, स्टोरी, कास्ट, कहानी और इसका टोटल कास्ट कितना हुआ है गाईज पूरी जानकरे इस वीडियो में आपको देने वाला हूँ तो गाईज वीडियो को लास्ट टेक जरूर देखें मेरी यूटुब चैनल नेट्फ्लिक्स एच्डी को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो गाईज सब्सक्राइब जरूर कर ले बाल आइकन को दबाना बिल्कुल न भूले क्योंकि गाईज ऐसे ही आपको मुवी से जूड़ी हुई बहुत सारी इंफ्रमेशन है जो की मिलती रहेगी तो गाईज वीडियो के सुरूवात करते है सुरूवात में बता दू के सारुख खान वेरी नाइस सारुख खान का और एक मुवी आ रहा है जिसका नाम है जवान और एक मुवी अहाँ पर मैं आद बताने वाला हूँ जिसका नाम है पठान सारुख खान अपकमीन मुवी है पठान जल्द ही सिनेमा गरों में देखने को मिलेगा जिसके लिए बासा फैन काफी बे सबरी से उनका इंतिसार कर रहे है सारुख खान एक पठान का किर्दार निभाने वाले है जो दरاسल काफी ज्यादा पसंद आने वाला है लोगों को गज़ पठान मुवी के कास्ट के अगर पात करे तो उसमें हमको देखने को मिलने वाले है मुख्य अदाकारा में बीपी का पदुकोंडे सारु खान और जॉन अब्राहम और साथ में मिलेंगे डिम्पल कपाडिया ये मुख्य कारेक्टर रहेंगे चिनके केदार की कल्पना हम ट्रेलर से ही कर सकते हैं किस पठान मुवी की स्टोरी की अगर बात करें तो पठान एक क्राइम ट्रीलर होगी और इसमें एक ड्रक्स डीलर जो है ड्रक्स डीलर यहाँ पे दिखाया गया है मुवी की अगर बात करें तो मुवी ड्रक्स डीलर के आजपास गुजरती होई दिख रही है जहाँ पे जॉन अब्राहम को ड्रक्स डीलर दिखाया गया है सारु खान को रो एजन्ट के रूप में हमको देखने को मिलने वाले है और दिपीका पदु कोने जो है एक पुलिस अधिकारी के रूप में यहाँ पे हमको दिखने वाली है स्टोरी की अगर यहाँ पूरी स्टोरी यहाँ ड्रक्स माफिया और रो एजन्ट साथ में पुलिस के इर्दगिंद गुंती हुई हमको देखने को मिलने वाली है रिलीज के अगर बात करें तो गाइस यहाँ रिलीज जो है तेलगू, हिंडी और तमिल पीन भासाओं में रिलीज होने वाली है इस मुवी के बजट की अगर बात करें तो मुवी के पीछे कितना खर्च हुआ है तो मुवी सूपर हिट ब्लॉकबस्टर बनाने के लिए बजट अखम भुमी का अधा करता है जिसके लिए डारेक्टर जो है सिद्यार्त आनंद जी ने 200 से 250 करोड का बजट रखा है मुवी एक्षन, म्यूजिक, इमोशनल के साथ था सभी हाव भाव हंटर परसल खरा रखने की कौसिस की गई है मीडिया कॉर्परेट के अनुशार सारुक इस फिल्म में 100 करोड रूपिय लेने वाले है साथ में दिपिका पदुकोने है जो की 15 करोड लेंगी और जॉन अबराम है वो 20 करोड फिस लेने वाले है इस मुवी की रिलीज डेट के अगर बात करें पठान मुवी जो है ट्रेलर उसका रिलीज हो चुका है गाइस लोगों को बहुत पसंद आ रहा है यूटूब चैनल पर रिलीज किया गया है जहां पर पठान मुवी की अगर बात करें तो इसकी रिलीज डेट है 25 जैन 2023 रिलीज डेट चारी की गई है यानि कि 2030 में जैन्वरी में हमको 25 तारी को यानि कि 25 तारी में हमको देखने को मिलने वाली है तो गाइस इस पठान मुवी को अगर आप देखना है तो थोड़ा इंतजारा को करना होगा आइसर के की ये दूसरी मुवी होगी जो की आपको बड़े परदे पर फिर से आइसर के डिखने वाले है ताथ में हैं डीपी का पदुकोने और जॉन अब्राहम गाइस इसी प्रकार की बहुत सारी मुवी की इंट्रमिशन लेकर मैं आपके सामने नहीं पेस होता हूँ को बड़े दोस्तो बावाई